नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Newsmarkets24 में। आज हम आपको अनाज मंडी से जुड़ी बड़ी खबर के बारे में बताएंगे। अनाज मंडी में भविष्यवाणी, बाजार में तेजी मंदी का खेल। भामाशाह अनाज मंडी में एक रोमांचक महायुद्ध जारी है, जहां सूखे और नमके के रंग के साथ गेहूं, धान, चना और अन्य फसलों की महक छाई हुई है। इस उतार चढ़ाव भरे खेल में बाजार की सूची में हर फसल के नए दर्शन हो रहे हैं। गेहूं की मांग में गिरावट के कारण मिलर्स की ग्राहकी का निकलना गेहूं को नई ऊंचाई तक पहुंचा रहा है। वहीं सरसों, धान सुगंधा और चना की कीमतों में पचास रुपए की मंदी देखी जा रही है। इसके परिणामस्वरूप अनाज की आवक में कटौती की जा रही है और बाजार में चल रहे विभिन्न भावों का ताजा संघर्ष देखने को मिल रहा है। गेहूं के भावों में आज का खेल भी अद्वितीय है। पुराने गेहूं की कई जिन्सें उच्च भावों पर बिक रही हैं, जबकि नए गेहूं के भाव भी तेजी से बढ़ रहे हैं। इस खेल में करीब डेढ़ लाख कट्टे की गेहूं की आवक दर्ज की गई है। अनाज की अन्य फसलों के भावों में भी तेजी मंदी का खेल देखने को मिल रहा है। धान सुगंधा एक हजार पाँच सौ नौ धान एक हजार सात सौ अठारह धान और धान पूसा की कीमतों में व्यापक विविधता देखने को मिल रही है। इसके अलावा तिल्ली, सोयाबीन और अन्य फसलों की मांग भी बढ़ रही है, जिससे उनके भावों में भी तेजी आ रही है। लहसुन की कीमत में विशेष वृद्धि का अनुमान लगाया जा रहा है, जबकि धनिया के भाव में भी उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। मेथी और कलौंजी की कीमतें भी अद्वितीय हैं और अनाज मंडी के विभिन्न गांवों में उत्साह और तनाव दोनों ही महसूस किए जा रहे हैं। इस प्रकार अनाज मंडी में भविष्यवाणी का खेल चल रहा है, जहां हर किसान और व्यापारी अपनी किस्मत की नजरें बदलते हुए देख रहे हैं। यहां उतार चढ़ाव का खेल हर किसी को अपनी रणनीति और साहस का परीक्षण करने का अवसर दे रहा है, जो बाजार की गति को और भी रोमांचक बना रहा है। खबर में सिर्फ इतना ही। इसी तरह के न्यूज़ जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और Newsmarkets24 देखते रहे।